Hello my dear students, welcome back to English Funda in association with Team Nishtha. मैंने आपको बताया था कि एक वीडियो और बताऊंगा, जैसे पहले वाले वीडियो में आपको सिखाया मैंने कि फ्रेजेस क्या होते हैं, क्लॉजेस क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। अब क्लॉजेस वाले कॉन्सेप्ट्स के साथ हम Sentences बनाते हैं, simple, complex और compound सेंटेंस। क्लॉजेस का कॉन्सेप्ट रहेगा तभी इसको कर पाओगे, और फ्रेजेस का भी कॉन्सेप्ट उतना ही इंपॉर्टेंट है। ये तो हमने पिछले क्लास में कर लिया। अब हम simple सेंटेंस को compound में, complex में कैसे बदलते हैं, उसके पहले simple सेंटेंस होता क्या है, compound सेंटेंस होता क्या है, complex सेंटेंस होता क्या है, इसके बारे में जानकारी हासिल करते हैं। ठीक है, सो लाइक करो, शेयर करो, इस वीडियो को देखो और इससे ज्ञान अर्जित करो और स्टार्ट करेक्टिंग Sentences। और आपको पता है इसके बाद में मैं कुछ क्वेश्चंस आपको इसमें दूंगा जो आपको करके ऐप में आपको चेक करना है कि इसके आंसर्स क्या हैं। Okay, so let's start. The first one is, सबसे पहले सेंटेंस के क्लासिफिकेशन। सेंटेंस को हम दो तरीके से वर्गीकृत करते हैं। हाँ, सेंटेंस को दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं। एक है कितने क्लॉज हैं और किस किस्म के क्लॉज हैं, कितने क्लॉज हैं और किस किस्म के क्लॉज हैं। आता हूं, कितने क्लॉज सर, क्या बता रहे हो सर? ओके, कितने क्लॉज तो समझ में आ रहा है, किस किस्म के क्लॉज तो समझ नहीं आ रहा है सर, बताता हूं। और एक है फंक्शंस के अनुसार, कोई सेंटेंस कौन सा कार्य कर रहा है। ओके, क्वेश्चन पूछने का काम कर रहा है, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है, नेगेटिव स्टेटमेंट है, Exclamatory स्टेटमेंट है। ठीक है, ये हम लोग यहां नहीं सीखेंगे, फंक्शंस वाला हम नहीं सीखेंगे, हम सिर्फ इसको सीखेंगे कि क्लॉजेस के अनुसार कितने क्लॉजेस हैं और कैसे क्लॉजेस हैं, उसके अनुसार हम simple, compound और complex सेंटेंस बोलते हैं। तो क्लॉजेस किस किस्म के होते हैं, तभी तो वो आ सकता है कि भाई simple सेंटेंस है, ये कि compound है कि complex है, उसको देखते हैं। तो क्लॉजेस के अनुसार वाली बात आई, तो क्लॉजेस के बारे में ये जान लेते हैं कि एक सेंटेंस में तो कई सारे क्लॉजेस हो सकते हैं। दो बहुत इंपॉर्टेंट डिविजन्स हैं क्लॉजेस के अंदर। हाँ, आपने सुना भी होगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज और मेन क्लॉज, सबऑर्डिनेट क्लॉज और मेन क्लॉज। इसके कॉन्सेप्ट को पहले समझ लेते हैं। आ जाओ इसमें। क्लॉजेस दो तरीके के होते हैं, प्रिंसिपल क्लॉज, मेन क्लॉज या इंडिपेंडेंट क्लॉज। ये तीनों क्लॉज का नाम एक ही है, चाहे मैं बोलूं प्रिंसिपल क्लॉज है, चाहे बोलूं मेन क्लॉज है, चाहे इंडिपेंडेंट क्लॉज बोलूंगा, तो बात एक ही है कि मेन क्लॉज को ही बाकी सब दोनों नाम से भी बोला जा रहा है। ओके, उसी तरीके से डिपेंडेंट क्लॉज बोलूं या सबऑर्डिनेट क्लॉज बोलूं, दोनों का मतलब एक ही है। लेकिन ये क्या करते हैं सर, क्यों आप इसको प्रिंसिपल क्लॉज बोलते हो, क्यों बोलते हो डिपेंडेंट क्लॉज, उसके बारे में क्लॉज उसके बारे में जानते हैं, लेकिन याद रखना ये तीनों टर्म्स एक ही हैं। Principal, main, independent, main clause को बोला जाता है, डिपेंडेंट, सबऑर्डिनेट, इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट क्लॉज को बोला जाता है।
Dependent subordinate, dependent clause को ही बोला जाता है। Let's come to understand principal, main clause वगैरह क्या होते हैं, इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो क्लॉज क्या है बताओ। क्लॉज तो है sir subject plus tense plus no full stop. एक सेंटेंस में कई सारे सब्जेक्ट टेंस के कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, उसको क्लॉजेस बोलते हैं। अब मेन इंडिपेंडेंट या प्रिंसिपल क्लॉज किसको कहा जाता है, तो देखना, a clause which can convey a complete meaning without depending on another clause for its meaning. मतलब एक ऐसा क्लॉज, मान लो एक सेंटेंस में तीन क्लॉज हैं, उसमें एक क्लॉज ऐसा है जिसको बाहर निकाल दोगे तो खुद ब खुद ही सेंटेंस बन जाएगा, बाहर निकाल के फुल स्टॉप लगाया तो खुद ब खुद ही वो सेंटेंस बन जाएगा, दूसरों की जरूरत नहीं है, बाकी जो दो क्लॉजेस उसमें पड़े हुए थे उनकी जरूरत नहीं है, सिर्फ अकेले से ही वो मीनिंग पूरा कंप्लीट कर सकता है, उसको हम लोग बोलते हैं मेन क्लॉज। जरा एग्जाम्पल दिखाता हूँ, इसको देखना। वी आर learnenglish. अब इसके बाद मान लो ये we are learnenglish and you are also requested to do that, मान लो ऐसे कुछ लिखा हुआ है and you are also requested to do that. We are learnenglish के बाद तो सर फुल स्टॉप लगा करके आप तो इसको तो पूरा पूरी सेंटेंस ही बना दोगे। ये इसके साथ और भी मान लो कोई क्लॉज आ भी रहा होता है एंड करके और एक क्लॉज भी आ रहा होता, मैं हमें कोई दिक्कत नहीं है, इस क्लॉज को हटा करके मैं इसके सा-, साथ में फुल स्टॉप लगा दूँगा तो ये तो सेंटेंस बन जाएगा। ऐसे क्लॉज उसको बोलते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज या मेन क्लॉज, जो अपने खुद से ही सेंटेंस के बाहर निकाल दो, फुल स्टॉप लगा दो तो खुद ब खुद सेंटेंस बन जाएगा। India has seen myriad kingdoms in its history. India has seen myriad kingdoms in its history. Myriad का मतलब है हजारों, हाँ, हजारों किंगडम इंडिया ने अपना देखा है। अब मान लो इसके साथ और भी कोई क्लॉज लिखा जाता, दो क्लॉज तीन क्लॉज लिखा जाता, लेकिन इस क्लॉज को जैसे ही मैं बड़े सेंटेंस में भी देखूँ, इसको अलग से निकाल करके फुल स्टॉप लगा दूँगा तो ये तो सेंटेंस बन जाएगा। इसको बोलते हैं प्रिंसिपल, मेन या independent clause. The car stop near the tree. अब सर इसमें तो आराम से फुल स्टॉप लगा करके कंप्लीट कर लो, ज-, चाहे तो फिर एंड लिख करके एक क्लॉज और बढ़ा दो, आपकी मर्जी, लेकिन इस खुद ब खुद तो ये सेंटेंस बन सकता है, फुल स्टॉप लगाकर सेंटेंस बन सकता है। ऐसे क्लॉज उसको बोला जाता है मेन, इंडिपेंडेंट या प्रिंसिपल क्लॉज। ओके, लेकिन सर डिपेंडेंट या सबॉर्डिनेट क्लॉज क्या होता है? ये अकेले सेंटेंस से बाहर निकाल दोगे, लगाकर फुल स्टॉप लगाने की कोशिश करोगे, नहीं हो पाएगा। देखना, a clause which can not convey a complete meaning without depending on another clause for its meaning. दूसरे के ऊपर निर्भर किए बिना वो खुद का मीनिंग बन ही नहीं सकता। यहाँ देखना, जैसे दैट यू गेव मी, मान लो ऐसे लिखा हुआ है दैट यू गेव मी, अब जो तुमने मुझे दिया था, अब दैट यू गेव मी क्या किताब या मोबाइल फोन क्या दिया था पता तो नहीं है, सो दैट यू गेव मी में सेंटेंस नहीं बन पाता, इसको बोलते हैं डिपेंडेंट क्लॉज। आगे कुछ लिखूँगा तो बन जाएगा। The book that you gave me is good, the book is good main clause हो जाएगा, दैट यू गेव मी हो जाएगा डिपेंडेंट क्लॉज। एक सेंटेंस इसको कंप्लीट करके देखते हैं। यहाँ देखो, the book that you gave me is good. Main clause कौन सा है? The book is good. That you gave me जो है, इसको ये इस, इस सेंटेंस के ऊपर मैं निर्भर नहीं करेगा तो मीनिंग ही नहीं बनेगा। द बुक इज गुड को बाहर निकालकर फुल स्टॉप लगा सकता हूँ, वो मेन क्लॉज है, लेकिन दैट यू गेव मी जब तक बुक नहीं दिखाई देगा तब तक उसका मीनिंग बनेगा नहीं। अब देखो नेक्स्ट वाला, in which we see these questions, in which we see these questions. Sir आपने तो प्रीपोजिशन से शुरू किया, प्रीपोजिशन से तो हमें लगता है कि भाई फ्रेज शुरू हो जाएगा, लेकिन क्लॉज भी है यहाँ देखना। We see these questions, we see these questions, ये, ये एक क्लॉज है, और इन विच करके दिया जिसमें कि हम ये क्वेश्चंस देखते हैं, जिसमें अगर आपने लिख दिया इसके सामने तो ये डिपेंडेंट हो जाता है इस पे, वरना सेंटेंस ही नहीं बन पाता। हाँ, in which we see these questions, जिसमें हम ये क्वेश्चंस देखते हैं, we see these questions in something, ठीक है, तो ये इन विच के चलते ये डिपेंडेंट हो जाता है। ऐसे क्लॉजेस को हम बोलते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज, जिसको सेंटेंस से बाहर निकालकर फुल स्टॉप खुद ब खुद नहीं लगा पाओगे, दूसरे सेंटेंस की जरूरत पड़ ही जाएगी। ऐसे क्लॉज को बोलते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज या डिपेंडेंट क्लॉज। हुम आई थॉट, जिसको मैंने सोचा, जिसके बारे में मैंने सोचा, क्या सोचा, किसके बारे में बात कर रहा हूँ, क्लियर नहीं होता, तो ऐसे क्लॉजेस को हम सबऑर्डिनेट क्लॉज बोलते हैं। अब देखते हैं अ सबऑर्डिनेट क्लॉज काम क्या-क्या कर सकता है। सबऑर्डिनेट क्लॉज क्या है ये समझ में आया? मैं पहचानना भी सिखाऊँगा, आसान तरीका भी सिखाऊँगा कि सबऑर्डिनेट क्लॉज को कैसे पहचाना जाता है वो सिखा दूँगा। लेकिन सबसे पहले हम लोग ये समझ लें कि सबऑर्डिनेट क्लॉज काम क्या करता है। काम क्या करता है मतलब नाउन का काम करता है क्या, एडजेक्टिव का काम करता है क्या, जैसे फ्रेजेस काम करते हैं वैसे क्लॉजेस भी काम करते हैं, नाउन का, एडजेक्टिव का, एडवर्ब का काम कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं पहले तो नाउन क्लॉज का, नाउन क्लॉज की तरह काम करते हैं, मतलब नाउन की तरह काम कर लेंगे। सबऑर्डिनेट क्लॉज को उठा के देखोगे व्हाट का आंसर दे रहा है, हु का आंसर दे रहा है, हुम का आंसर दे रहा है, मतलब कि भाई वो तो नाउन क्लॉज बन गया। कभी-कभी एडजेक्टिव क्लॉज बन सकता है, एडजेक्टिव की तरह नाउन या प्रोनाउन के बारे में ज्यादा जानकारी दे रहा हो या किसी और शब्द के बारे में ज्यादा जानकारी दो, कर, दे रहा होगा तो एडवर्ब क्लॉज। ठीक है, ये तीनों भी इस तीनों तरीके से सबऑर्डिनेट क्लॉज काम करते हैं। तो देखना यहाँ पर मैं नाउन क्लॉज की तरह कैसे काम कर रहा है सर, जरा दिखाना। सबऑर्डिनेट क्लॉज पहले उठाया मैंने, सबऑर्डिनेट क्लॉज किस तरीके का काम कर सकता है, नाउन का काम कर सकता है, एडजेक्टिव का काम कर सकता है और एडवर्ब का काम कर सकता है। When an entire clause does the work of a noun, पूरा क्लॉज जो है नाउन का काम कर रहा है। The clause will answer the questions what, who, whom. पूरा क्लॉज जो है दूसरे क्लॉज पर हम जाकर पूछें, एक एग्जाम्पल ही देखकर बताता हूं आपको, समझो। The focus of our work is how we can satisfy customers most effectively.
यहां देखना, the focus of our work is, यहां पूछता हूं व्हाट, तो तुरंत देखोगे ये पूरा जो क्लॉज है, how we can satisfy our customers, ये तो सर डिपेंडेंट होगा दूसरे क्लॉज के ऊपर डिपेंडेंट है, तभी इसका मीनिंग पूरा है। तो ये तो सर पूरा पूरी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। How we can satisfy customers most effectively, इसको बाहर निकाल करके अलग से सेंटेंस नहीं बना सकता, ठीक है। तो अब यहां आ जाना, the focus of our work is what, तो सिर्फ हाउ नहीं है, सिर्फ वी नहीं है, सिर्फ कैन नहीं है, सिर्फ सेटिस्फाई नहीं है, पूरा क्लॉज को ही आपको उठाना पड़ेगा, पूरे क्लॉज को ही समझना पड़ेगा, तब जा करके ये व्हाट का जवाब दे रहा है। तो ये क्लॉज ही पूरा नाउन क्लॉज है। क्यों बोल रहे हो सर नाउन क्लॉज? क्योंकि जब भी व्हाट का जवाब एक शब्द दे, एक फ्रेज दे, एक क्लॉज पूरा व्हाट का जवाब में बनकर आता हो तो पक्का ही नाउन क्लॉज है। तो how we can satisfy, satisfy customers most effectively, ये एक नाउन क्लॉज है, मतलब सबऑर्डिनेट क्लॉज नाउन क्लॉज का काम कर रहा है, सबऑर्डिनेट क्लॉज नाउन का काम कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वाला देखो, choose a gift for whomever you want, choose a gift for whomever you want. Whom का भी जवाब आएगा ना तो पक्का, हु या हुम का भी जवाब आएगा तो वो नाउन है, ठीक है। क्लॉज है तो नाउन क्लॉज, फ्रेज है तो नाउन फ्रेज, ठीक है। अब देखना फॉर क्या है सर, फॉर तो एक, अ, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद क्या आता ही है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या होता है, नाउन या प्रोनाउन। यहां पर मैं नाउन या प्रोनाउन अकेले एक सिंगल वर्ड नहीं आया है, पूरा पूरी एक क्लॉज ही लिखा है, whomever you want, choose a gift for whomever you want, just choose a gift for Ram बोल सकता था, एक सिंगल वर्ड हो जाता। राम के जगह पर मैंने लिखा है whomever you want, जिस किसी को भी तुम चाहो उसके लिए खरीद लो। तो ये जो क्लॉज है ये पूरा ही हुम का जवाब दे रहा है। मैंने बताया हुम का भी जवाब आएगा तो व्हाट का जवाब, हुम का जवाब और हु का जवाब आएगा तो पक्का ही नाउन है। तो ये नाउन क्लॉज है, ये नाउन क्लॉज है, ठीक है। अगला देखो, whichever gift you buy is good for me. What is good for me? What is good for me? Whichever gift you buy, जो भी गिफ्ट तुम खरीदो वो मेरे लिए अच्छा है, जो भी गिफ्ट खरीदो वो मेरे लिए अच्छा है। So whichever gift you buy, ये पूरा पूरा ही व्हाट का जवाब दे रहा है सर। तो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज जो है, क्योंकि which ever gift you buy को निकाल कर आप फुल स्टॉप नहीं लगा सकते, इसलिए सबऑर्डिनेट क्लॉज है। और ये सबऑर्डिनेट क्लॉज किसका काम कर रहा है? नाउन का काम कर रहा है। ओके, नाउन क्लॉज के और भी कुछ एग्जाम्पल देखो। Do you know what the weather will be? Do you know what, यहां तो डायरेक्टली अगर पूछो व्हाट तो ये पूरा what the weather will be ये पूरा ही आ रहा है, तो ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है। What the weather will be अकेले तो पूछ नहीं सकता, what will be the weather पूछता है। क्वेश्चन पूछता है तो कैसे पूछता है? What will be the weather, what the weather will be तो नहीं करता, ठीक है। तो ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है और ये व्हाट का ही जवाब दे रहा है, तो पक्का नाउन क्लॉज है। सिक्स्थ सेंटेंस देखना, it is important to think about why we make certain decisions. Okay, again about क्या है? प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के बाद तो ऑब्जेक्ट चाहिए सर। ये पूरा क्लॉज जो है ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। ऑब्जेक्ट का काम करने का मतलब है नाउन है, या प्रोनाउन को ही तो ऑब्जेक्ट बोलते हैं। So it's important to think about what, why we make certain decisions. ठीक है, तो मतलब सबऑर्डिनेट क्लॉज नाउन के काम कर सकता है। सर कभी-कभी काम आ सकता है क्या? आ सकता है, इसीलिए ही सिखा रहा हूं। अगला देखो, सबऑर्डिनेट क्लॉज कभी-कभी एडजेक्टिव का भी काम कर सकता है। एडजेक्टिव के लिए क्या करना पड़ेगा? नाउन या प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। नाउन या प्रोनाउन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। हाउ का जवाब देना पड़ेगा, हाउ का जवाब देना पड़ेगा। देखो, we are going to the beach that I like the best. How, how do you like it? Like the best. We are going to, we are going to the beach. What तो नहीं है ना, ये व्हाट का जवाब तो नहीं है। ठीक है, कौन सा बीच, कैसा बीच, विच बीच, विच बीच। बीच के बारे में ज्यादा जानकारी दो तो बीच के बारे में, नाउन के बारे में ज्यादा जानकारी दे रहा हूं, इसीलिए एडजेक्टिव सबऑर्डिनेट क्लॉज है। सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। So we are going to the beach that I like the best, ये क्या है? सबऑर्डिनेट क्लॉज, काम किसका कर रहा है? एडजेक्टिव का। Next one, Mister Sharma is the teacher who help me with my math problems. Well, who help me with my जिस, जिन्होंने मेरे मैथमेटिक्स प्रॉब्लम में मदद किया। कौन? ये टीचर। टीचर कैसे हैं? हेल्प करने वाले टीचर, हेल्प करने वाले टीचर। तो is the teacher who help me. Teacher के बारे में आप बता, कौन सी, कौन सा टीचर के बारे में कौन सा क्लॉज बता रहा है? Who help me with my maths problems. ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। एक और सेंटेंस देखो, she has gone out to the cow shed where her sisters are. कौन से काउ शेड में गई है? उस काउ शेड में गई है जहां उसके सिस्टर्स हैं। ठीक है, तो काउ शेड क्या है? जहां पर मैं गाय भैंस को बांधते हैं, तो काउ शेड उस, उस जगह पे गई है। तो काउ शेड के बारे में बातचीत कर रहा है, तो इसीलिए ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो नाउन के बारे में बात कर रहा है, इसलिए एडजेक्टिव है। Let's look at some more examples. She is the writer of the book that won the award. जिसने अवार्ड जीता, कौन सा? किताब ने। तो इस किताब के बारे में बताने वाला ये है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है और ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है। एक और, throw out the water that is not usable. कौन सा पानी को बाहर फेंकना है? जो यूजेबल नहीं है। तो पूरा क्लॉज तो तुम्हारा सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो वाटर के बारे में बता रहा है और ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है। अब आता है एक और sentence, Chanchal is the girl with whom I share everything. Chanchal वो लड़की है जिसके साथ मैं सारा चीज शेयर करता हूँ। हाँ, जिसके साथ मैं सारे, ये तो सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गया। किसके बारे में बात कर रहा है? गर्ल के बारे में, जो कि एक नाउन है। नाउन के बारे में ज्यादा जानकारी देंगे तो एडजेक्टिव। ठीक है, एडवर्ब क्लॉज देखते हैं। अब एडवर्ब किसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है? वर्ब के बारे में, एडवर्ब के बारे में, एडजेक्टिव के बारे में, प्रीपोजिशन के बारे में, कंजंक्शन के बारे में। अगर आप नहीं जानते हो तो बता दूं, adverb, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction सब के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल्स देखते हैं।
देखना, the dancers are going to practice in the studio now, now while they have the chance. ठीक है, कब? नाउ क्या है? ये खुद ही एडवर्ब है। अच्छा, एडवर्ब पहचानने नहीं आता है तो मैं बता दूं, जब भी आंसर ये मिल जाए, वेयर, वेयर का जवाब मिले, हाउ का नहीं। हाँ, जिस जगह ये ना मिले, जिस जगह ना मिले, ज-, कहाँ का ज-, जवाब मिले, वेयर का जवाब मिले, व्हेन का जवाब मिले, वाई का जवाब मिले, कितनी बार, हाउ ऑफन का जवाब मिले, और कभी-कभी हाउ का भी जवाब मिले। हाउ का जवाब से दो दो हो सकता है, एडजेक्टिव भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है। इसको अलग करने भी सीखना होगा, ठीक है, सिखा सकता हूं लेकिन अभी बोल नहीं रहा हूं, कंफ्यूज नहीं करना चाहता। हाउ से कभी-कभी एडजेक्टिव, कभी-कभी एडवर्ब, ठीक है। एनीवे, अब देखो सर, नाउ तो अपने आप ही व्हेन को, व्हेन के बारे में बता रहे हैं। The dancers are going to practice in the studio now, अभी तो ये व्हेन का जवाब दे रहा है, तो ये तो एडवर्ब है। इस एडवर्ब के बारे में कौन बता रहा है? अब जबकि, अब जब उनके पास मौका है, अब जब उनके पास मौका है, तो while they have the chance एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो नाउ के बारे में बोल रहा है, जो ऑलरेडी एडवर्ब है, तो एडवर्ब के बारे में बोलने वाला भी एडवर्ब ही होता है। तो ये while they have the chance adverb clause है। सेकंड वाला देखना, Manish will make a restaurant reservation when we choose the night to go. अब ये when we choose the night to go reservation के बारे में तो बात नहीं कर रहा, कब करेगा, कब करेगा रिजर्वेशन, कब करेगा, कब, व्हेन का जवाब मिल रहा है, व्हेन का जवाब मिल रहा है, तो ये when we choose a night to go, when का जवाब मिल रहा है, इसलिए ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो एडवर्ब का काम कर रहा है। और एक सेंटेंस देखो, we will wait until Radha finishes making her lunch. We will wait until when, कब तक वेट करेंगे, व्हेन, तो until Radha finishes making her lunch. तो ये एक सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो बता रहा है कि कब तक वेट करेंगे। वेट, वेट पे व्हेन पूछने पर ये मिल रहा है, इसीलिए ये एडवर्ब क्लॉज है। और एक सेंटेंस देखो, because Sheila won the photography contest she got her picture in the newspaper. Because subordinate clause है, because Sheila won the photography contest, why का जवाब आने पर मैंने क्या बोला, एडवर्ब, तो ये वाई का जवाब दे रहा है सर, तो इसलिए ये सबऑर्डिनेट क्लॉज एडवर्ब क्लॉज है। Next one, this computer works better than my last one did. Better क्या है, एडजेक्टिव, कितना better than my last one. Okay, so adjective के बारे में बताने वाला भी एडवर्ब ही होता है, इसलिए adverb clause. Sixth, after Raj bought his new car, when, after Raj, तो व्हेन का जवाब आ गया, तो ये खुद ही नाउन क्लॉज बन गया और ये the main clause. Okay, that is the main clause, है ना। अच्छा, ये सब पे ध्यान जरा से दे रहे हो कि नहीं? This computer works better, okay, ये जो है मेन क्लॉज है। She got her picture in the newspaper, main clause है। ओके, ये खुद ब खुद सेंटेंस से बाहर निकाल भी, निकाल कर भी लिख कर फुल स्टॉप लगा सकते। अब हम देखते हैं कि सेंटेंस को क्लासिफाई कैसे किया जाता है। सेंटेंस को simple सेंटेंस कब बोलते हैं, compound सेंटेंस कब बोलते हैं, Complex सेंटेंस कब बोलते हैं और compound Complex सेंटेंस कब बोलते हैं। इसकी जरूरत नहीं है तुमको, Complex सेंटेंस ही जान जाओगे तो हो गया, सीख लेते हैं, लेकिन इसकी जरूरत नहीं, ठीक है, तुम्हारे एग्जाम में नहीं आता, ठीक है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब पढ़ रहे हैं तो सीख ही लेते हैं पूरा। याद रखना, जिस सेंटेंस में सिर्फ एक क्लॉज हो, और क्लॉज मेन ही होना पड़ेगा वरना सेंटेंस का मीनिंग ही नहीं बनेगा। एक ही क्लॉज हो और मेन क्लॉज हो, दूसरा क्लॉज हो ही ना, एक ही क्लॉज हो, दूसरा क्लॉज हो ही ना, उसको हम बोलते हैं simple सेंटेंस, और वो मेन क्लॉज ही होना पड़ेगा। तो only one main clause and no other clause, dependent और मेन, कोई और दूसरा कोई क्लॉज ही ना हो तो simple सेंटेंस बोला जाता है। More than one main clause, एक से ज्यादा मेन क्लॉज हो, तीन मेन क्लॉज है सर, लेकिन एक भी डिपेंडेंट क्लॉज नहीं है, मैं कैसे पहचानूँगा? सिखाता हूँ आपको। परिभाषा तो आ गई कि भाई डिपेंडेंट क्लॉज किसको बोलते हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉज किसको बोलते हैं, ये परिभाषा तो जान गया, पहचानेंगे कैसे वो अभी दिखाता हूँ, बहुत आसान तरीका है, ठीक है, लेकिन इसको देखना अभी। More than one main clause and no dependent clause, एक से ज्यादा मेन क्लॉज हो, एक भी डिपेंडेंट क्लॉज ना हो, तो उसको compound सेंटेंस बोलेंगे। बोलेंगे सर एग्जाम्पल से सबका एक एक करके सारा चीज दिखाऊँगा, पहले नाम केवल समझ लो, याद रखने की कोशिश करो। लेकिन सर अगर मान लो कॉम्बिनेशन हो गया, एक इंडिपेंडेंट हो जाए, एक इंडिपेंडेंट हो जाए, एक डिपेंडेंट हो जाए, दो इंडिपेंडेंट हो जाए, एक डिपेंडेंट हो जाए, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट का कॉम्बिनेशन हुआ तो वो Complex सेंटेंस बन गया, ठीक है, वो Complex सेंटेंस बन गया। लेकिन यहाँ पर मैं देखना compound Complex कब बोलेंगे, जब एक से ज्यादा, एक से ज्यादा मेन क्लॉज हो और, और एक से ज्यादा सबऑर्डिनेट क्लॉज हो, एक से ज्यादा मेन क्लॉज हो और एक से ज्यादा सबऑर्डिनेट क्लॉज भी हो तो compound Complex सेंटेंस बोलते हैं। इसकी जरूरत नहीं, मतलब Complex सेंटेंस को ही compound Complex भी बोल लेते हैं। अगर एक से ज्यादा मेन क्लॉज है और उसके बाद एक डिपेंडेंट क्लॉज आ जाए तो compound Complex बोलते हैं। So it's not a big deal, जरूरत नहीं है, Complex सेंटेंस ही जान जाओगे तो हो जाएगा। Complex सेंटेंस मिश्रण से बनता है, सबऑर्डिनेट और मेन क्लॉज से बनता है। सिर्फ मेन क्लॉज, एक से ज्यादा मेन क्लॉज से बने तो उसको हम compound सेंटेंस बोलते हैं। सिर्फ एक मेन क्लॉज है और कोई क्लॉज ही नहीं है तो simple सेंटेंस बोलते हैं। अब आता है एक आसान तरीका कि सर मेन क्लॉसेस को पहचानना है। मान लो सेंटेंस में चार सेंट-, चार क्लॉसेस लिखे हुए हैं, चारों क्लॉज मेन क्लॉज है कि डिपेंडेंट क्लॉज है, मुझे जानना है सर, कैसे जानूँगा? तो बहुत आसान तरीका है। उसके लिए क्या करना है, आपको ये कंजंक्शन, ये कंजंक्शंस पे ध्यान देना है, फॉर, एंड, नॉर, बट, और और येट। इन कंजंक्शन से दो क्लॉजेस अगर जुड़े हैं, इन कंजंक्शन से दो क्लॉजेस अगर जुड़े हैं तो दोनों मेन क्लॉजेस हैं। इन क्लॉजेस से अगर दो सेंटेंस जुड़े हैं दोनों ही मेन क्लॉजेस हैं। ठीक है, बहुत आसान, मतलब Compound सेंटेंस हो जाएगा। यहाँ देखना, जिसको देखना, he is late main clause है, फॉर से आप जोड़ रहे हो, he was caught in a traffic jam, for से आपने लिख दिया, मुझे और कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, दोनों ही मेन क्लॉज हैं। तो ये किस किस्म, दो मेन क्लॉज हैं, फॉर से जुड़ा हुआ है, मैंने बोला फैन बॉयज से जुड़ जाएगा, फैन बॉयज से जुड़ जाएगा, फॉर एंड नॉर बट और येट से जुड़ जाएगा, तो पक्का पक्का ही दोनों क्लॉज मेन क्लॉज ही होंगे। तो ये दो क्लॉज हैं और दोनों मेन क्लॉज हैं, तो इसको क्या बोलना पड़ेगा, Compound सेंटेंस। ठीक है, नेक्स्ट वाला देखना, Reema is a teacher, main clause, and she teaches chemistry. Sir again आपने एंड लिख रखा है, ठीक है, तब तो ये भी आपका मेन क्लॉज है, ये भी आपका मेन क्लॉज है, मतलब Compound सेंटेंस है। Third, Mister James is not in his office nor is he in his room, ये भी तुम्हारा मेन क्लॉज है, ये भी मेरा मेन क्लॉज है। कैसे पता चला सर? चूंकि आप नॉर से जोड़ रहे हो या और से जोड़ो, नॉर और वगैरह से जोड़ोगे पक्का ही दोनों मेन क्लॉजेस हैं। The president comes from a very modest background but his feats have been tremendous, again ठीक है, बट से जोड़ रहे हो दो क्लॉज, इसलिए दोनों ही मेन क्लॉज Compound सेंटेंस। फिर you are telling a lie और it's an incredible story, you are telling a lie और इट्स एन इनक्रेडिबल स्टोरी, दो क्लॉजेस को जोड़ा मैंने और से, तो दोनों मेन क्लॉज हैं, Compound सेंटेंस है। He is very rich yet he does not let that show, again yet से जोड़ रहे हो, दो क्लॉजेस हैं, Compound sentence. We have been rehearsing the play for long so we will perform well. ठीक है, तो याद रखना फैन बॉयज से अगर आप दो क्लॉजेस को जोड़ रहे हो, दोनों क्लॉज मेन क्लॉजेस। अब डिपेंडेंट, डिपेंडेंट क्लॉज को पहचानना है सर, एडजेक्टिव हो एडवर्ब हो कुछ भी हो, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सिर्फ मुझे डिपेंडेंट क्लॉज ढूंढना है, कुछ नहीं करना है। अगर इन सब वर्ड से जुड़ा हुआ शुरू कर रहा है ना कोई clause, what, who, whom, whose, why, which, where, when, why, that, until, अगर इन सबसे शुरू हो रहा है, इन सबसे अगर शुरू हो रहा है तो पक्का ही वो क्लॉज डिपेंडेंट क्लॉज है। इसके बाद में आने वाला क्लॉज, इन सारे शब्दों के बाद में आने वाला क्लॉज डिपेंडेंट क्लॉज है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है। चेक करते हैं, he will not tell me what his plans are, तुरंत सर व्हाट से शुरू हुआ है सर, ये पूरा क्लॉज ही सबऑर्डिनेट क्लॉज है, डिपेंडेंट क्लॉज है। He will not tell me main clause है, Complex सेंटेंस हो गया सर, दोनों चीज का मिश्रण हो गया, Complex सेंटेंस हो गया। आगे देखो, nobody knows when he will come, सर व्हेन से शुरू कर रहा हूँ, सबऑर्डिनेट क्लॉज है, सबऑर्डिनेट मेन क्लॉज दोनों जुड़ जाएगा तो complex sentence. After you finish writing go to sleep, sir go to sleep तो मेन क्लॉज है, after you finish, finish writing ये आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज है, चूंकि आफ्टर से जोड़ रहा हूँ। इतना आसान है, ठीक है। अब समझ में आ गई बात। अब तो ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर है कि सर एक ही मेन क्लॉज होगा तो simple सेंटेंस, एक से ज्यादा मेन क्लॉज होगा तो compound सेंटेंस, जो कि फैन बॉयज से नॉर्मली जुड़ता है, जो कि फैन बॉयज वाले से जुड़ता है। Complex सेंटेंस सर जो what when who W H वाले, एच ओ वाले वर्ड से, सॉरी डब्ल्यू एच वाले वर्ड से, या अंटिल अनलेस वाले वर्ड से, या तो इफ वाले वर्ड से, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन याद है ना, इफ अनलेस अंटिल वगैरह सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, मतलब वो सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट क्लॉज बनाते हैं, इसीलिए सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। ओके, now identify the following sentences as simple, compound, complex और compound complex. Compound complex बताने की जरूरत नहीं है, complex भी बोलोगे तो मेरा चल जाएगा काम। पहला वाला बताना, During last night's thunderstorm, a flurry of tiny hailstones danced across the roof of our house. Very good, बहुत लंबा सेंटेंस है। कितनी जगह टेंस दिख रहा है? यहाँ डांस्ड, यहाँ पर और कहीं तो टेंस नहीं दिख रहा है सर, मतलब एक ही क्लॉज है, एक क्लॉज है तो simple सेंटेंस है। सर इतना बड़ा होने दो, simple सेंटेंस है क्योंकि एक ही क्लॉज है, बाकी सब फ्रेज है। During last night's thunderstorm, okay, of tiny hailstones, हाँ, across the roof of our house, सारे के सारे फ्रेजेस हैं। क्लॉज है अ फ्लरी डांस्ड, अ फ्लरी डांस्ड। पिछले वाले क्लास को अगर आपने वॉच किया है तो एकदम ऑटोमेटिकली खुद ही बता दोगे कि सर एक क्लॉज है, बाकी सब फ्रेजेस हैं, तो ये simple सेंटेंस है। That is the power you get, that is the power you get है। अगला देखना, Tisha is a competitive horseback rider and, sir and से जुड़ता तो मैंने क्या बोला था, दोनों मेन क्लॉज बन जाते हैं, तो ये भी मेन क्लॉज है, ये भी मेन क्लॉज है। अब देखो, Tisha is a competitive horseback rider and she will be competing in the next World Equestrian Games which are held every 4 years. Sir which से शुरू हो गया तो ये हो गया हमारा dependent clause, subordinate clause. So मिश्रण हो जाने पर क्या हो जाता है, Complex सेंटेंस हो गया। चलिए आगे, Complex सेंटेंस हो गया। सेंटेंस क्या है समझ में आ गया। अब अगर आपको जोड़ना है, आपको अगर कहीं ये लिखा है right, make it a compound sentence और अ Complex सेंटेंस, आप तो जानते हो किन शब्दों से जोड़ना है, इजी। अगला आ जाओ, annual plant survive only one season and must be replaced each year, but perennials return each year with new flowers and foliage. Okay, कितनी जगह पे टेंस दिख रहा है, सर्वाइव, ठीक है, और replaced, okay, and must be replaced, and से लिखा हुआ है तो दोनों ही मेन क्लॉज हो गया। ओके, और यहाँ ए-, एक दूसरी क्लॉज है, तीसरा क्लॉज आ रहा है, but perennials return each year. Sir fan boys में बी भी है, तो ये भी मेरा मेन क्लॉज है, तो तीन मेन क्लॉज हैं और कोई क्लॉज ही नहीं है, तो compound सेंटेंस है।
Compound sentence. Clear? Yes. Next one, students are unhappy. Sir ये तो ठीक है, ये तो मेन क्लॉज हो गया। With the new dress code requirements, new dress code requirements, ये तो सर पूरा पूरी फ्रेज है। एंड फिर लिखा हुआ है and they will be discussing their grievances, तो ये भी मेन क्लॉज हो गया। At the next school board meeting पूरा फ्रेज है, दो मेन क्लॉजेस हैं, compound sentence. Okay, compound sentence, comp लिखूंगा तो Complex भी सोच सकते हो, ठीक है। Next one, again, Tristan always approaches difficult tasks enthusiastically. Approaches Tristan, sir ये तो तुम्हारा मेन क्लॉज हो गया, फिर एंड से जोड़ दिया आपने। And he frequently motivates others with his energy. Again sir main clause, ये, ये भी मेन क्लॉज है और ये भी मेन क्लॉज है, आपने एंड से जोड़ा है इसीलिए compound सेंटेंस है। Russia has a variety of natural resources including oil, natural gas, timber, iron ore, copper and lead and lead, sorry, and lead. अब सर कितने जगह टेंस दिख रहे हैं? हैज, तो ठीक है। ये इंक्लूडिंग ऑयल, सर इसके पहले हेल्पिंग वर्ब नहीं है, हेल्पिंग वर्ब नहीं, नहीं होने पर क्या बताया था मैंने, वी फोर और वी थ्री बिना हेल्पिंग वर्ब के टेंस नहीं दिखाते तो फ्रेज बन जाता है। तो ये सारे के सारे तो आपका फ्रेज ही है। हैज अ वेराइटी, एक ही सेंटेंस है, एक ही क्लॉज है, और एक क्लॉज होगा तो मेन ही क्लॉज होना पड़ेगा, तो ये पक्का क्या है, simple सेंटेंस। नेक्स्ट वन, ठीक है। Aaron, Aaron has an unconventional swing, चलो सर मेन क्लॉज, बट से शुरू किया तो ये भी main clause, but he manages to drive the ball farther than some professional goal, uh, golfers, ये भी मेन क्लॉज है, तो दो मेन क्लॉज हो गया, तो compound sentence. The weather forecast had predicted severe thunderstorms, चलो सर हैड प्रेडिक्टेड एक क्लॉज आ गया, ये मेन क्लॉज। आगे देखते हैं, बट से जोड़ रहे हो, but the dark heavy cloud thunder clouds, but the dark heavy thunder clouds never materialised, ठीक है, मेन क्लॉज compound सेंटेंस, किससे, बट से जुड़ा है इसीलिए। Ninth sentence, as Marshall sat down on the rickety old chair, it abruptly collapsed beneath him. Sir, it abruptly collapsed beneath him, ये तो मेन क्लॉज है। इसके साथ क्या लिखा है आपने, एस, एस व्हेन वगैरह से शुरू होगा तो पक्का ही डिपेंडेंट क्लॉज है। एस व्हेन वगैरह से शुरू होगा तो ये हमारा डिपेंडेंट क्लॉज है या सबऑर्डिनेट क्लॉज है। याद रखना, व्हेन से शुरू होगा तो सबऑर्डिनेट क्लॉज है, तो व्हेन का जो जोड़ीदार है उसके जितने भी पर्यायवाची हैं वो सब भी सबऑर्डिनेट क्लॉज ही बनाएंगे। व्हेन का जो भी पर्यायवाची से अगर सेंटेंस जोड़ोगे तो सभी सबऑर्डिनेट क्लॉज ही बनेंगे, तो ये Complex सेंटेंस है।
लास्ट सेंटेंस देखो, if you had any semblance of kindness, किससे शुरू कर रहे हो? इफ से, तो तुरंत तुरंत ही तो सर ये सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाएगा। मैंने क्या बोला, इफ अनटिल अनलेस वगैरह से शुरू होगा तो सबऑर्डिनेट क्लॉज ही हो जाएगा, तो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है। You would have paid the old man when he begged for money to buy a meal. अब व्हेन से यहाँ एक क्लॉज है, ये भी सबऑर्डिनेट क्लॉज, तो मेन क्लॉज कौन सा है? You would have paid the old man, you would have paid the old man, ये मेन क्लॉज है और ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है और ये भी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। कैसा सेंटेंस है? Complex सेंटेंस है। So easy, so easy. So what did we learn? कितने तरीके के क्लॉजेस होते हैं, हाँ, कितने तरीके के क्लॉजेस होते हैं और कितने तरीके के sentences होते हैं। क्लॉज डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है, इसको देखते हुए हम क्लासिफिकेशन करते हैं। एक ही क्लॉज हो simple सेंटेंस, एक से ज्यादा मेन क्लॉज हो और कोई क्लॉज हो ही ना, compound sentence. Sir subordinate clause और मेन क्लॉज दोनों की मिश्रण बन जाए तो Complex सेंटेंस। और फिर आपको सिखाया कि भाई कैसे उनको पहचानना चाहिए। एक इलेवेंथ सेंटेंस भी है, इसको भी देखो। She said she knew him, she said she knew how to swim. Okay sir, ये तो क्लॉज भी नहीं है, टू स्विम लिखे हो तो ये तो नहीं है। She said she knew and that she deliberately kept quiet. That sir ये तो तुरंत तुरंत ही, and that she deliberately kept quiet, तो ये तो आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज हो गया। ओके, और she said that she knew, that से भी जब सेंटेंस शुरू होगा ना, she said that, अगर ऐसे लिखेंगे तो दैट के बाद वाला क्लॉज हमेशा सबऑर्डिनेट क्लॉज है। दैट के बाद में आने वाला क्लॉज हमेशा सबऑर्डिनेट क्लॉज है, तो ये भी Complex सेंटेंस है। आगे आ जाओ, आपको मैंने ग्यारह क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है, ग्यारह क्वेश्चंस दिए हैं। यहां पर रोक करके ये सारे ग्यारह क्वेश्चन का आंसर दो, और आंसर पाने के लिए हमारा ऐप डाउनलोड करो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ऐप में जाकर फ्री वाले सेक्शन में जाओगे आपको इन सब का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। और कोई भी capf के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो हम एक मॉक टेस्ट का सीरीज लेकर आ रहे हैं जिसमें आपको हम वन बाय वन एवेल्युएशन करके बताएंगे कहां पर मैं आपका कहां अच्छा हो रहा है, कहां खराब हो रहा है। चार मॉक टेस्ट का हम एक सीरीज बना रहे हैं, ज्वाइन कर सकते हो, खरीद सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और get in touch with Sandeep sir of Team Nishtha, ठीक है। Download our app, link is in the description. Grammar सीखना हो किसी भी एग्जाम के लिए, grammar सीखना है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सीखना है, क्लोज टेस्ट सीखना है, वोकैबुलरी करना है, जस्ट और जस्ट आओ विनोद सर के पास, मैं सिखा दूंगा। जीएस के लिए हमारे संदीप सर हैं ही, मेरे पास आ जाओ इंग्लिश के लिए। बाकी संदीप सर तो आपको कुछ मैथ्स भी पढ़ा देते हैं, ठीक है, एसएसबी वगैरह के लिए तो प्रिपरेशन करने के लिए मदद करेंगे ही करेंगे। पूरा एक पैकेज ही ऑफर करते हैं आपको, जब चाहें तब आ जाओ डिफेंस exams के लिए हमारे पास। हमने cds बच्चों के लिए प्रतिज्ञा बैच लॉन्च किया है, आपने Team Nishtha का ऐप डाउनलोड किया है तो आपको ये मिल जाएगा, खरीद सकते हो and you can forget about all the worries about English. English के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं संभाल लूंगा, लेकिन आपको वहां पर मैं जो जो बोलता हूं वो सब सारा काम करना पड़ेगा। सिर्फ खरीदने से नहीं होगा, खरीदने से मैं आप जिम्मेवारी नहीं ले रहा हूं आपको, खरीदने के बाद आप पढ़ोगे तो जिम्मेवारी ले रहा हूं। All the best, see in the next class. इसमें ऐसा ही एक grammar का और कॉन्सेप्ट आपको मैं डाल देता हूं, ठीक है, वेरी सून।